हेलो दोस्तों, मैं हूं धीरज गोस्वामी और हिंदी व्याकरण में आपका स्वागत है। आज हम लोग व्याकरण संचय के class 6 से अध्याय तीन में पढ़ेंगे संज्ञा। किसी व्यक्ति, प्राणी, स्थान, वस्तु या भाव के नाम को हम लोग संज्ञा कहते हैं। उदाहरणार्थ, अब व्यक्ति में देखते हैं कुछ उदाहरण। राम, सरदार, पटेल, कामिनी, स्त्री, पशु, बालक, पक्षी आदि। स्थान में मुंबई, दिल्ली, मैदान, गांव, विद्यालय आदि। वस्तु में दूध, पानी, फल, पुस्तक, रेलगाड़ी आदि। भाव में सच्चाई, चौड़ाई, पशुता, झूठ, प्रेम आदि। अब आते हैं संज्ञा के भेद। तो संज्ञा के निम्नलिखित तीन भेद होते हैं। पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा और तीसरा भाववाचक संज्ञा। तो जिस संज्ञा पद से किसी व्यक्ति विशेष, स्थान विशेष और वस्तु विशेष का बोध होता है, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे श्री राम, सचिन, चेतक, हिमालय, गंगा आदि। जातिवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा पद से किसी प्राणी, वस्तु आदि की जाति का बोध होता है, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मनुष्य, घोड़ा, चिड़िया, पर्वत, पुस्तक, मंदिर, सुनार, फल आदि। इसमें आप गौर करेंगे कि जैसे मनुष्य का उदाहरण है तो पूरी मनुष्य जाति का बोध हो जाता है। घोड़ा से पूरे घोड़ा जाति का ही बोध हो जाता है। चिड़िया, पर्वत, पुस्तक आदि ऐसे ही उदाहरण है। अब आते हैं भाववाचक संज्ञा। जिन संज्ञा पदों से पदार्थों के धर्म, गुणदोष, अवस्था और विभिन्न व्यापार आदि का बोध होता है, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। ये गुण, दोष, भाव, धर्म आदि प्रायः अमूर्त होते हैं, जैसे पढ़ाई, सुंदरता, बुढ़ापा, कौशल, धैर्य आदि। यहाँ पढ़ाई धर्म है, सुंदरता कौशल, धैर्य गुण है तथा बुढ़ापा अवस्था है। कुछ विद्वान अंग्रेजी व्याकरण के अनुसार समुदायवाचक संज्ञा और द्रव्यवाचक संज्ञा ये दो भेद और मानते हैं। अधिकांश विद्वान इनका समावेश जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही करते हैं। इन्हें संक्षेप में हम निम्न प्रकार समझ सकते हैं। समुदायवाचक संज्ञा, जो संज्ञा सब किसी एक व्यक्ति के वाचक न होकर समूह या समुदाय के वाचक होते हैं, उन्हें समूह या समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सेना, दल, टोली, कक्षा, सभा, झुंड आदि। अब द्रव्यवाचक संज्ञा, किसी पदार्थ या द्रव्य का बोध कराने वाले शब्दों को द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे सोना, चांदी, लोहा, घी, अन्न आदि।
अब आते हैं संज्ञा के कार्य। तो वाक्य में संज्ञा पद कर्ता, कर्म, पूरक, करण, अपादान, अधिकरण आदि कई कार्य करता है। जैसे पहला, सोहन सो रहा है, इसमें सोहन करता है। वह पानी पी रहा है, इसमें पानी कर्म है। रामू विद्यार्थी है, इसमें विद्यार्थी पूरक है। और उसने चाकू से सेब काटा, इसमें चाकू से करण है। अब आते हैं भाववाचक संज्ञा की रचना। तो भाववाचक संज्ञाएँ जातिवाचक संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और अव्ययों से बनाई जाती है। आइए देखते हैं इनके कुछ उदाहरण। जातिवाचक से भाववाचक कैसे बनाते हैं? बच्चा से बचपन, पशु से पशुता, देव से देवत्व, नारी से नारीत्व, मनुष्य से मनुष्यता। सर्वनाम से भाववाचक कैसे बनाते हैं ये देखते हैं। निज से निजता, मम से ममता, आप से आपा, पराया से परायापन, अहम से अहंकार। अब विशेषण से भाववाचक कैसे बनता है ये देखते हैं। काला से कालापन, ऊँचा से ऊंचाई, गरीब से गरीबी, सुंदर से सुंदरता और कुशल से कुशलता। अब क्रिया से भाववाचक बनाते हैं। कहना से कहावत, घबराना से घबराहट, चलना से चाल, उड़ना से उड़ान, बुनना से बुनाई। अब देखते हैं अव्यय से भाववाचक कैसे बनता है। तो शाबाश से शाबाशी, दूर से दूरी, भीतर से भीतरी, ऊपर से ऊपरी और निकट से निकटता। तो उम्मीद है आप लोग इसको समझ गए होंगे। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएँ और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारा अगला वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। और जाते जाते लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.